हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बिल्कुल बढ़िया होंगे, बिल्कुल मजे में होंगे। तो बेटा आज हम लोग मिले हैं हमारे सफल बैच में नए चैप्टर के पहले लेक्चर पे। I hope आप लोग को ओरिएंटेशन वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा कि how are we planning to proceed in our journey, है ना जी। तो मैंने आप लोगों से पूछा था बेटा जाते जाते कि बताओ भाई जल्दी से कि क्या पढ़ना चाहते हो, कैसे हमें हमारी जर्नी शुरू करनी चाहिए, what are the plans from your side, what are the inputs from your side. तो यार वहां से हम लोगों ने बातचीत, जब मैंने आपके कमेंट्स देखे, हमारी बातचीत जब देखी, तो आई रियलाइज कि बहुत सारे बच्चे चाह रहे हैं कि पहले उन्हें थ्योरी पढ़ाई जाए कंसाइज वे में ऑब्वियसली, एंड then उसकी प्रैक्टिस करवाई जाए। तो what I have planned is कि यार हम क्या करते हैं, जो हमारे डिलीटेड चैप्टर्स हैं उनकी थ्योरी थोड़ा डिटेल में पढ़ लेंगे, और जो चैप्टर्स हमारे बोर्ड के सिलेबस वाले हैं उनको हम क्या किया करेंगे, कंसाइज वे में पहले उनकी पूरी थ्योरी रिवाइज कर लिया करेंगे, एंड then उसके बाद में एक सेशन में उनकी प्रैक्टिस कर लिया करेंगे। बट क्योंकि आज जिस चैप्टर से हम शुरू करने जा रहे हैं that is your solid state. Solid state जो है आपका ये डिलीटेड है बोर्ड के सिलेबस से, राइट। तो हम क्या करने वाले हैं, इसकी थियरी को थोड़ा ढंग से पढ़ेंगे, ठीक है, थोड़ा समझ समझ के पढ़ेंगे। आज पहला लेक्चर है, समझते हैं चीजों को और फिर आगे बढ़ते हैं, and then we'll go for the practice, ठीक है बेटा। बेटा देखो, solid state चैप्टर के बारे में अगर मैं तुम्हें बताऊं तो solid state चैप्टर ना इजी चैप्टर है, इजी चैप्टर है, प्रैक्टिस बेस्ड चैप्टर है। प्रैक्टिस बेस्ड तो फिजिकल Chemistry के सारे चैप्टर होते हैं, परंतु यहां पे ना थोड़ा विजुअल अपील अच्छा होना चाहिए, वो आपसे वो मांगता है, वो उसकी रिक्वायरमेंट है। अगर आपका विजुअल एंगल थोड़ा बेटर हो जाए या विजुअली आप चीजों को ज्यादा बेटर समझ पाओ तो आपके लिए बढ़िया होगा चीजों को अप्रोच करना और चीजों को सॉल्व करना, ठीक है। तो हमें विजुअली चीजों को ढंग से समझना पड़ेगा। हम एक एक करके बातचीत स्टार्ट करते हैं, ठीक है। फटाफट से पहले बात करें कि आज हम करने क्या वाले हैं आज के सेशन में। तो आइएगा टॉपिक्स टू बी कवर्ड से शुरू करते हैं। तो बेटा आज हम सबसे पहले बातचीत करेंगे कि आपके सॉलिड्स का क्लासिफिकेशन क्या होता है, आपके सॉलिड्स का क्लासिफिकेशन क्या होता है। भाई सीधी सी बात है, तुम लोग टेंथ क्लास में पढ़ के आते हो what is matter, है ना। मैटर क्या होता है? Anything which occupy space, anything which has some mass, ठीक बात है। और हम बोलते हैं हमारे पास मेजरली जो हमारे कंसीडरेशन में हम पढ़ते हैं, हमारे करिकुलम में जो हम पढ़ते हैं, हमारे पास बेटा तीन स्टेट्स ऑफ मैटर है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। इसके अंदर से ना गैसियस स्टेट तुम ग्यारहवीं में पढ़ के आ जाते हो, इलेवेंथ क्लास में आप पढ़ते हो गैसियस स्टेट नाम का बकायदा पूरा चैप्टर। लिक्विड स्टेट की भी कुछ कुछ बातें हम वहां कर लेते हो, बची हुई कुछ बातें हम यहाँ लिक्विड सॉल्यूशन चैप्टर में कर लेते हैं।
पर solid state ऐसा है जो प्योरली अनटच्ड है अभी तक, और अगर वो प्योरली अनटच्ड है अभी तक तो उसको अब यहाँ पे टच करने जा रहे हैं अपन लोग, ठीक है। तो यार तुम्हें ये तो अच्छे से पता है कि सॉलिड होता क्या है, solid state कैसी होती है, solid state को डिफाइन कैसे किया जाता है, राइट। ये बातें आप लोगों को पहले से पता है। पर हम लोग अभी क्या बातचीत शुरू करने जा रहे हैं, अभी हम बातचीत करने जा रहे हैं सॉलिड्स का क्लासिफिकेशन कैसा होता है। है जी, तो भाई सोच सकते हो क्या सॉलिड को कैसे क्लासिफाई करते हैं? सोच सकते हो क्या सॉलिड को कैसे क्लासिफाई करते हैं? सोचना एक बार। हाँ जी, सोचा गया कितने टाइप के सॉलिड्स होते हैं, क्या उसका क्लासिफिकेशन होता है, कैसे हम क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। ठीक है जी, नहीं सोचा तो कोई बात नहीं, सोच लेंगे, सोचवाएँगे आपको। क्लासिफिकेशन की जब बातें हो जाएँगी तब बेटा हम लोग बातचीत करेंगे एक टॉपिक के बारे में जिसको कहते हैं क्रिस्टल लैटिस और यूनिट सेल। क्रिस्टल लैटिस और unit cell. We'll talk about कि लैटिस क्या होता है, will talk about unit cell क्या होता है, will talk about इसको कैसे डिफाइन करते हैं, सही है। और जब यूनिट सेल पढ़ लोगे तब बेटा हम बात करेंगे अलग-अलग क्रिस्टल सिस्टम्स के बारे में और अलग-अलग टाइप के यूनिट सेल के बारे में, अलग-अलग क्रिस्टल सिस्टम के बारे में और अलग-अलग टाइप के यूनिट सेल्स के बारे में, ठीक है। इतना सा अपना प्लान है आज का जो हमको कवर करना है। हमें बातचीत करनी है सॉलिड्स का क्लासिफिकेशन, हमें बातचीत करनी है लैटिस क्या होता है, हमें बातचीत करनी है यूनिट सेल्स क्या होते हैं, और हमें बातचीत करनी है इन दोनों के हिसाब से कितने तरह के क्रिस्टल सिस्टम बनते हैं और कितने तरह के यूनिट सेल्स होते हैं। सही है जी, चलो शुरू करते हैं बेटा बिना टाइम वेस्ट करे। हमारा पहला टॉपिक है अमॉर्फस एंड क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। तो बेटा जो मैं तुम्हें कह रहा था ना सॉलिड्स का क्लासिफिकेशन, सॉलिड्स को आप लोग दो तरीके से पढ़ते हो। सॉलिड्स को आप लोग दो तरीके से पढ़ते हो। एक होते हैं तुम्हारे क्रिस्टलाइन सॉलिड्स, एक होते हैं तुम्हारे क्रिस्टलाइन सॉलिड्स और एक होते हैं तुम्हारे amorphous solids. One are your crystalline solids and one category is your amorphous solids. समझो इस बात को ध्यान से, क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होते हैं और अमॉर्फस सॉलिड क्या होते हैं, ठीक है। आइए ध्यान से बात करने की कोशिश करें। यार देखो, नाम से समझ में आ रहा होगा, क्रिस्टलाइन सॉलिड मतलब क्रिस्टल टाइप का स्ट्रक्चर, क्रिस्टलाइन सॉलिड मतलब क्रिस्टल टाइप का स्ट्रक्चर। तो सर अमॉर्फस का मतलब क्रिस्टल टाइप का स्ट्रक्चर नहीं होता है बेटा। क्रिस्टलाइन और अमॉर्फस में ना एक बड़ा बेसिक सा डिफरेंस होता है, that is किस तरीके से किस पैटर्न में एटम्स यहां पे अरेंज्ड हैं। मैंने क्या बोला, किस तरीके से या फिर किस तरह के पैटर्न में एटम्स यहां पर अरेंज्ड हैं, उस तरीके से आप दो तरीके के सॉलिड बनाते हो, या तो क्रिस्टलाइन या अमॉर्फस।
मतलब अगर बेटा आपके एटम्स एक रेगुलर पैटर्न में अरेंज्ड हैं तो आपका क्रिस्टलाइन सॉलिड बनता है। अगर आपके एटम्स किसी इर्रेगुलर पैटर्न में अरेंज्ड है तो आपका अमॉर्फस सॉलिड बनता है। रेगुलर पैटर्न बोले तो सिमेट्रिक पैटर्न, इर्रेगुलर पैटर्न बोले तो डिससिमेट्रिक पैटर्न। ठीक है, समझाता हूं आपको ध्यान से, देखना जरा, हम स्ट्रक्चर से समझते हैं, स्ट्रक्चर से। चलो यहां पे हम कुछ बातें लिखेंगे, इधर हम समझने की कोशिश करते हैं, देखना ध्यान से मेरी बात को। सपोज कीजिए मैंने बोला ये है एटम ए, ये है एटम बी, फिर ये है एटम ए, फिर ये है एटम बी, फिर ये है एटम ए, फिर ये है एटम बी, फिर ये है एटम ए, फिर ये हो जाएगा आपका एटम बी। ठीक है, ठीक है, इसको भी ऐसे ज्वाइन किया। फिर हमने लिया ये एटम ए, फिर ये एटम बी, फिर ये आपका एटम ए और फिर ये आपका एटम बी। यार ध्यान से देखो, यहाँ पे जो मैंने अरेंजमेंट बनाया है, क्या तुम्हें एटम्स ऑल्टरनेटली लगे हुए मिल रहे हैं? और क्या एक सिमेट्रिक अरेंजमेंट मिल रहा है? ए के बाद बी, बी के बाद ए, ए के बाद बी, बी के बाद ए, ए के बाद बी, बी के बाद ए, ए के बाद बी, बी के बाद ए। मतलब हम बोलते हैं सिमेट्रिक पैटर्न है, रेगुलर पैटर्न है। बोलो हाँ या ना? सही बात है। अच्छा जी, अगर मैं अमॉर्फस सॉलिड की बात करूं, ये जो पैटर्न है ना जहां सिमेट्रिक और रेगुलर पैटर्न होता है, इसको कहा जाता है बेटा क्रिस्टलाइन सॉलिड। इसको क्या कहा जाता है? क्रिस्टलाइन सॉलिड। हम बोलते हैं रेगुलर पैटर्न। हम क्या बोलते हैं? रेगुलर पैटर्न, या हम क्या बोलते हैं? रेगुलर अरेंजमेंट। हम क्या बोलते हैं इसको? रेगुलर अरेंजमेंट। परंतु अगर मैं आपको एक और तरीके का स्ट्रक्चर बना के दिखाऊं, एक और तरीके का, देखना ध्यान से, ये आपका ए, ये आपका बी, ये आपका ए, ये आपका ए, अच्छा ये आपका बी, ये आपका बी, ये आपका ए, ये आपका बी, अच्छा ये आपका ए, ये आपका ए, ये आपका बी, ये आपका बी, और ये हमने इसको ऐसे ऐसे ज्वाइन किया, ये हमने इसको ऐसे ऐसे ज्वाइन किया। अब ध्यान से सुनो क्या किया हमने। हमने बोला ए के बाद बी आया, बी के बाद ए आया। यहां तक ना मेरे को सिमेट्री दिखाई दे रही थी, बोलो हाँ या ना? सिमेट्री तुम्हें भी दिख रही होगी, पर यहां ए के बाद ए आ गया, सिमेट्री तो ब्रेक हो गई भाई। ए के बाद बी, बी के बाद ए, पर ए के बाद फिर से ए, सिमेट्री ब्रेक। अच्छा अब इस ए के बाद बी, बी के बाद बी, फिर से सिमेट्री ब्रेक, फिर बी के बाद ए, ए के बाद बी, थोड़ी सी सिमेट्री आ गई, फिर बी के बाद ए, ए के बाद ए, फिर से सिमेट्री ब्रेक हो गई। इसका मतलब हम ये बोले क्या कि अमॉर्फस सॉलिड्स जो होते हैं वो ऐसे सॉलिड्स होते हैं जहां पे रेगुलर पैटर्न अवेलेबल नहीं होता। यहां पे कैसा पैटर्न होता है? इर्रेगुलर पैटर्न होता है। कैसा होता है? इर्रेगुलर। तो हम बोलते हैं इर्रेगुलर अरेंजमेंट।
हम क्या बोलेंगे, ये कैसा होता है? इर्रेगुलर अरेंजमेंट। तो ऐसा पैटर्न या ऐसा अरेंजमेंट जहां पे एटम्स एक रेगुलर पैटर्न में अरेंज्ड हो वो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं, जहां पे एटम इर्रेगुलर पैटर्न में अरेंज्ड हो उन्हें अमॉर्फस सॉलिड्स कहते हैं। पहली बात इतनी समझ आई क्या? अच्छे से समझ आ गई? ठीक है। अब एक बात सुनना, यहां पे तुम्हें दिख रहा होगा जो सीक्वेंस है वो प्रॉपर है और शुरुआत से अंत तक है। जो सीक्वेंस शुरुआत पे शुरू हुआ है वही सीक्वेंस अंत तक है, है ना। अगर सीक्वेंस शुरुआत से अंत तक एक जैसा है तो हम बोलते हैं यहां पे क्रिस्टलाइन सॉलिड्स में आपका क्या है, लॉन्ग रेंज ऑर्डर है। क्रिस्टलाइन सॉलिड में बेटा you have long range order, ठीक है। But if you talk about amorphous solids, if you talk about amorphous solids, तो अमॉर्फस सॉलिड्स में क्या है, थोड़े टाइम तक आपका सिमेट्री आया, फिर ब्रेक हो गया, फिर सिमेट्री ब्रेक हो गया, फिर थोड़ा सा सिमेट्री आया, तो मतलब रेगुलरिटी बहुत ज्यादा समय तक है नहीं, इस वजह से इसको क्या कहते हैं, शॉर्ट रेंज ऑर्डर। इस वजह से इसको क्या कहते हैं, शॉर्ट रेंज ऑर्डर, ठीक है। I hope आपको रेगुलर अरेंजमेंट और long range order, irregular arrangement और शॉर्ट रेंज ऑर्डर का मतलब समझ आया होगा। जब इतनी बातें समझ में आई तो अब आगे सुनना, इसके आगे क्या, इसके आगे बेटा अगली बात, अगली बात क्या है, अगली बात यह है क्योंकि रेगुलर अरेंजमेंट है, हम बोलते हैं ये बड़ा ही अच्छा अरेंजमेंट है, इनको कहा जाता है परफेक्ट सॉलिड्स या फिर कहते हैं ट्रू सॉलिड्स। क्या कहते हैं, या तो कहते हैं परफेक्ट सॉलिड्स या फिर कहते हैं ट्रू सॉलिड्स। क्या कहा जाता है, ट्रू सॉलिड्स या परफेक्ट सॉलिड। हम एक काम करते हैं, हम क्रिस्टलाइन अमॉर्फस की टेबल यहां कंटिन्यू करते हैं क्योंकि अभी पॉइंट्स तो काफी हैं डिस्कस करने के लिए। ये हो गए क्रिस्टलाइन सॉलिड्स, ये हो गए अमॉर्फस सॉलिड्स, ठीक है जी। अच्छा, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स जो हैं आपके, ये आपके होंगे ट्रू सॉलिड्स। क्रिस्टलाइन सॉलिड आपके क्या होंगे, ट्रू सॉलिड्स। जबकि बेटा जो अमॉर्फस सॉलिड्स होते हैं, क्योंकि बेटा उनमें बहुत ज्यादा रेगुलर पैटर्न होता नहीं है, बहुत लंबे समय तक चलता नहीं है, तो इनको हम कहते हैं स्यूडो सॉलिड्स। इन्हें हम क्या कहते हैं, स्यूडो सॉलिड्स। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, स्यूडो सॉलिड नाम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, स्यूडो सॉलिड नाम होना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना दूसरा नाम इनका इंपॉर्टेंट है। इनका दूसरा नाम होता है सुपर कूल्ड लिक्विड्स। इनका दूसरा नाम होता है सुपर कूल्ड लिक्विड्स। समझिए ध्यान से, हमने बोला ये है ट्रू सॉलिड्स, बट ये है pseudo solid. Pseudo solid understood है क्योंकि रेगुलर अरेंजमेंट नहीं है, उतना बढ़िया फाइन अरेंजमेंट नहीं है एटम्स का, तो स्यूडो सॉलिड। पर हाँ, ये नाम समझ में आना चाहिए, इसे हम कहते हैं सुपर कूल्ड लिक्विड्स। क्या नाम है? Super cooled liquids. अब ये कैसे?
सर किसी सॉलिड चीज को आप लिक्विड प्रोनाउंस भी कैसे कर सकते हो, हमें ये नहीं समझ आ रही बात। किसी सॉलिड चीज को आपने लिक्विड कह भी कैसे दिया? तो बेटा समझो मेरी बात को ध्यान से। सुपर कूल्ड लिक्विड्स का क्या मतलब है? सुपर कूल्ड लिक्विड्स का ये मतलब है कि बेटा हमारे पास जो अमॉर्फस सॉलिड्स होते हैं ना, इनमें थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी लिक्विड जैसी टेंडेंसी होती है। कौन सी लिक्विड जैसी टेंडेंसी होती है बेटा? देखो लिक्विड का मतलब होता है they have a tendency to flow, right. अगर सॉलिड है, अगर सॉलिड है तो मैं बोलता हूं सॉलिड एक जगह है तो एक जगह ही रहेगा, हिलेगा नहीं। पर लिक्विड जो होता है ना, it has a tendency to flow. तो हमारे जो अमॉर्फस सॉलिड्स होते हैं उनमें फ्लो वाली टेंडेंसी होती है, इस वजह से इनको सुपर कूल्ड लिक्विड्स कहा जाता है। सर आपने बोल दिया, हमने सुन लिया, बट हमें समझ नहीं आया अभी भी कि फ्लो वाली टेंडेंसी होती कैसे है। तो बेटा समझो मेरी बात को ध्यान से। अमॉर्फस सॉलिड का बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल होता है ग्लास। अमॉर्फस सॉलिड का बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल होता है ग्लास। कैसे बेटा? जो कांच होता है ना, कांच, वो ना धीरे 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 देखा जाता है, ऐसा ऐसा नोटिस किया गया है, ऑल्दो वेरी स्लो, बट कांच धीरे धीरे सरकता रहता है अपनी जगह पे। खिड़कियां देखिए आपने कांच की, ठीक है, तो अगर आपके घर पे कांच की खिड़की है तो आपने नोटिस किया होगा कि उसके नीचे वो जो मसाला लगा होता है ना, एक पेस्ट लगा होता है चारों तरफ, जिसके बीच में आप कांच को फिट करते हो खिड़की पे, तो वो जो पेस्ट है वो नीचे की साइड बड़ा थिक होता है और ऊपर की साइड वो समय के साथ साथ पतला पड़ता चला जाता है, थिन हो जाती है लेयर। जब आप नई नई खिड़की फिट करोगे तो ऊपर और नीचे थिकनेस बिल्कुल बराबर होती है, पर 10 साल बाद, 5 साल बाद, 7 साल बाद, 8 साल बाद, 12 साल बाद आप नोटिस करोगे कि ऊपर से वो थिकनेस थोड़ी थोड़ी कम होने लग गई है और नीचे वो थिकनेस थोड़ी थोड़ी बढ़ गई है। ठीक है, नीचे वो थिकनेस थोड़ी थोड़ी बढ़ गई है। तो वो जो नीचे थिकनेस बढ़ गई है वो बात आपको समझनी पड़ेगी कि कैसे बढ़ गई, क्योंकि ग्लास धीरे धीरे अपनी जगह से बेटा फ्लो करता जा रहा है। अगर अपनी जगह से फ्लो करता जा रहा है तो हम बोलेंगे कि नीचे वो ज्यादा स्पेस घेरेगा, झुक झुक के झुक झुक के नीचे जब आएगा, इस वजह से उसकी फ्लोइंग टेंडेंसी है, that's why it is known as super cooled liquid. सही है जी, तो इसको सुपर कूल्ड लिक्विड कहा जाता है, इसको ट्रू सॉलिड कहा जाता है। ठीक है साहब, बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट सुनो, क्योंकि रेगुलर अरेंजमेंट है, क्योंकि रेगुलर अरेंजमेंट है तो हम बोलते हैं crystalline solids have sharp melting point and amorphous solid have range of melting point. इस बात का मतलब समझो बेटा, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स जो होते हैं ये एक फिक्स रेगुलर अरेंजमेंट है, ठीक है, जो हिलता डुलता नहीं है। अगर एक फिक्स रेगुलर अरेंजमेंट है तो हम बोलेंगे कि इस अरेंजमेंट को मेल्ट करने के लिए आपको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर दोगे और ये मेल्ट हो जाएगा। जैसे तुमने बोला 100 डिग्री टेम्परेचर दिया, मेल्ट हो गया, या तुमने किसी और सॉलिड को 95 डिग्री टेम्परेचर दिया, मेल्ट हो गया। मतलब आपके पास एक फिक्स टेम्परेचर है जो तुम जैसे ही प्रोवाइड करोगे सॉलिड को वो मेल्ट हो जाएगा। सही है, तो एक फिक्स मेल्टिंग पॉइंट है, एक शार्प मेल्टिंग पॉइंट है।
पर अमॉर्फस सॉलिड्स में क्या होता है ना, ऐसा नहीं होता कि तुमने एक फिक्स टेम्परेचर दिया और ये मेल्ट हो गया, इसको एक रेंज देनी पड़ती है। मतलब 95 से 99 तक आप इसको हीट करोगे तब उस बीच में कहीं ये मेल्ट होगा, आप एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता सकते हो, कहीं भी मेल्ट हो सकता है, ठीक है। तो इसके पास एक रेंज होती है जबकि इसके पास एक एग्जैक्ट वैल्यू होती है। तो हम कहते हैं crystalline solids have exact value of melting point, जिसे हम कहते हैं शार्प मेल्टिंग पॉइंट, जबकि amorphous solids have range of melting point, ठीक है। इनकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती, इन पे एक रेंज होती है टेम्परेचर की। बहुत बढ़िया। अगला और आखिरी पॉइंट सुनना ध्यान से, crystalline solids are anisotropic in nature. Crystalline solids are anisotropic in nature, whereas amorphous solids are isotropic in nature. Amorphous solids are isotropic in nature. तो बेटा ये बात आप समझो ध्यान से एक बार सुन के, क्या चीज एनाइसोट्रोपिक और आइसोट्रोपिक का क्या मतलब होता है। आइए यहां पे बात करें साइड में। हम बोलते हैं एनाइसोट्रोपिक का क्या मतलब होता है, एनाइसोट्रोपिक का क्या मतलब होता है। तो बेटा एनाइसोट्रोपिक और आइसोट्रोपिक दो टर्म्स हैं जो आपको ध्यान रखने होते हैं, ध्यान रखने चाहिए इनफैक्ट। क्या होते हैं ये टर्म्स, सुनिएगा ध्यान से। हम बोलते हैं एनाइसोट्रोपिक आपके वो सॉलिड्स हैं, ठीक है, जिनके अंदर अगर आप उनके क्रिस्टल स्ट्रक्चर पे जाते हो तो डिफरेंट डायरेक्शंस के अंदर फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है। डिफरेंट डायरेक्शंस के अंदर फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है, ठीक है। Anisotropic solids are those solids which have different value of physical property in different directions. Physical property जैसे कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया, जैसे कि कोई और इस तरीके की प्रॉपर्टी हो गई, तो different value of a physical property in different directions, ठीक है जी। ये हो गए एनाइसोट्रोपिक। और अगर मैंने आपसे कहा आइसोट्रोपिक, अगर मैंने आपसे कहा आइसोट्रोपिक, तो आइसोट्रोपिक कौन होते हैं बेटा? आइसोट्रोपिक आपके वो होते हैं जिनके डिफरेंट डायरेक्शन में वैल्यू क्या होती है, सेम। डिफरेंट डायरेक्शन में फिजिकल प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है। They are known as isotropic, ठीक है। तो हमने बोला same value of physical property in different directions, same value of physical property in different directions. अब इस बात को थोड़ा गौर फरमाएं और ध्यान से समझें। हम ये कहना चाह रहे हैं, हम सिर्फ ये कहना चाह रहे हैं कि अगर मैं इस डायग्राम को थोड़ा गंदा करूं, समझना ध्यान से, कि मैं इस डायरेक्शन में जाऊंगा तो मेरी कोई physical property let's say refractive index value कुछ और आएगी, मैं इस डायरेक्शन में जाऊंगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू कुछ और आएगी, मैं इस डायरेक्शन में जाऊंगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू कुछ और आएगी। तो different directions have different value of physical property, ठीक है। एंड वो क्यों हो रहा है? क्योंकि तुम देखो अलग अलग डायरेक्शन में तुम्हारा सीक्वेंस अलग अलग आ रहा है। यहाँ बी ए बी आ रहा है, यहाँ ए बी ए बी आ रहा है, यहाँ ए ए ए आ रहा है। तो डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट आपका सीक्वेंस है, तो आपकी फिजिकल प्रॉपर्टी अलग अलग है। बट हाँ, मुद्दे की बात यह है कि ओवरऑल स्ट्रक्चर्ड अरेंजमेंट है और जो डिफरेंट अरेंजमेंट है वो भी सिमेट्रिक टाइप है, मतलब ए बी ए बी, ठीक है, बी ए बी ए एक सिमेट्री, ये भी एक सिमेट्री, और ए ए ए ए ये भी एक टाइप की सिमेट्री है। तो हाँ, डिफरेंट डायरेक्शन में अरेंजमेंट जरूर डिफरेंट है, पर सिमेट्रिकल अरेंजमेंट है। समझे आप बात? पर अगर आप बात करेंगे अमॉर्फस सॉलिड की, अगर आप बात करेंगे अमॉर्फस सॉलिड की, तो बेटा अमॉर्फस सॉलिड में क्या हो रहा है, जब तुम अलग-अलग डायरेक्शन में जा रहे हो तो फिजिकल प्रॉपर्टी की वैल्यू सेम आ रही है। आप कहोगे सर ये कैसे हुआ, यहां भी तो हर डायरेक्शन में अलग-अलग टाइप का अरेंजमेंट है। यार बात तो तुम्हारी सही है, अलग-अलग डायरेक्शन में अलग-अलग टाइप का अरेंजमेंट है, परंतु सिमेट्रिक अरेंजमेंट नहीं है। इसलिए हम कहते हैं क्योंकि सिमेट्रिक अरेंजमेंट नहीं है तो रैंडम अरेंजमेंट है, और रैंडम डायरेक्शन कोई सी भी हो सारों को एक जैसा माना जाता है। रैंडम डायरेक्शन कोई सी भी हो सभी को एक जैसा माना जाता है। भाई एक बात बताओ, तुम कहीं गए, ठीक है, और तुम रास्ता भूल गए। अब अगर तुम उस जगह पे जाके रास्ता भूल गए हो तो तुम लेफ्ट मुड़ो, तुम राइट मुड़ो, तुम सीधा जाओ, तुम पीछे जाओ, तुम्हें कहीं से भी सही जगह तो नहीं समझ आ रही ना, रास्ता भूल चुके हो, तो तुम्हारे लिए तो हर दिशा ही रैंडम है। तुम घर ढूंढने के लिए, डेस्टिनेशन ढूंढने के लिए कहीं भी चले जाओ, ट्रायल एंड एरर ही तो हो रहा है। तो वही वाली बात है कि हर डायरेक्शन अपने आप में अलग-अलग है, कोई सिमेट्रिसिटी नहीं है, कोई पैटर्न नहीं है, तो हर डायरेक्शन रैंडम है और हर रैंडम डायरेक्शन को एक जैसा मानते हैं हम। और अगर हर रैंडम डायरेक्शन को एक जैसा मानते हैं तो हम बोलते हैं कि यहां पर जो वैल्यू है वो सेम है, जबकि पहले वाले केस में जो वैल्यू थी वो क्या थी, अलग-अलग। यहां जो वैल्यू है उसको हम क्या मानते हैं, हर डायरेक्शन में सेम। ठीक है जी, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी? सही है, समझ आई बात? तो ये आपके आइसोट्रोपिक होते हैं जबकि वो आपके एनाइसोट्रोपिक होते हैं। ठीक है, ये बात आपको समझ के रखनी है। अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल की कि भाई क्रिस्टलाइन सॉलिड का एग्जाम्पल क्या होता है और अमॉर्फस सॉलिड का एग्जाम्पल क्या होता है। क्रिस्टलाइन सॉलिड का एग्जाम्पल हो गया जैसे कि NaCl, ठीक है, जैसे कि आइस, ठीक है, जैसे कि हमने बोला ZnS का क्रिस्टल, ठीक है जी। इस तरीके का जो क्रिस्टल होते हैं, जो आपके इस तरीके के जो आयनिक क्रिस्टल है या वाटर है, ये आपके क्रिस्टलाइन सॉलिड है। पर अगर आप अमॉर्फस की बात करो, अमॉर्फस का एग्जाम्पल हो गया ग्लास, कांच अमॉर्फस सॉलिड है। ठीक है जी, समझ आई बात? तो क्रिस्टलाइन सॉलिड और अमॉर्फस सॉलिड, इसमें अंतर कभी-कभी पूछ लेते हैं, अपने को पता होना चाहिए। अब आते हैं अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक होता है क्रिस्टल लैटिस। ये देखो, ये तुम्हारा क्रिस्टलाइन सॉलिड है। अगर इमेज वाइज देखो एनसीईआरटी की, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड है। देखो रेगुलरली अरेंज्ड है, एक जैसे एक जैसे पैटर्न में अरेंज्ड है। पर अमॉर्फस में कोई पैटर्न ही नहीं है, कोई मोटा है, कोई छोटा है, कोई पतला है, कोई टेढ़ा है, इस तरीके का अरेंजमेंट है। तो वो अमॉर्फस, ये क्रिस्टलाइन। फिर हम बात करते हैं डिफरेंसेस की, तो जो मैंने बताए थे वो सारे डिफरेंसेस यहाँ पे मेंशन्ड है। ठीक है जी। फिर हम बात करें क्लासिफिकेशन की, जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हम आते हैं क्रिस्टल लैटिस और यूनिट सेल, इन दो टर्म्स पे हमें बातचीत करनी है। सुनना ध्यान से। अब बचा हुआ जो लेक्चर है वो इन्हीं दो टॉपिक पे आधारित है, तो ध्यान से सुनना। क्रिस्टल लैटिस और यूनिट सेल। तो बेटा लैटिस वर्ड क्या होता है? तुमने आई गेस इलेवेंथ क्लास में लैटिस एनर्जी नाम की चीज पढ़ी है और सुनी है, केमिकल बॉन्डिंग में सुनी है, थर्मोकेमिस्ट्री में सुनी है, एस ब्लॉक एलिमेंट्स के टाइम पे सुनी है। Crystal lattice, what do you understand by lattice? Lattice का क्या मतलब होता है? तो बेटा हम ये कहते हैं लैटिस का मतलब होता है एक थ्री डी रिप्रेजेंटेशन आयंस का बहुत बड़े लेवल पे, एक जायंट थ्री डी रिप्रेजेंटेशन का ऑपोजिट चार्ज आयंस में, या फिर सही से बोले तो एक giant three D representation oppositely charged ions का लैटिस कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हमने बोला कि एक घर है, एक घर, तो घर ईंटों से बनता है, तो बहुत सारी ईंटों का जो एक जायंट अरेंजमेंट है वो एक घर है। सही बात है। उसी तरीके से आयंस का, बहुत सारे आयंस का एक जायंट अरेंजमेंट जो है वो एक लैटिस है। बहुत सारे आयंस का एक जायंट अरेंजमेंट जो है वो एक लैटिस है। लैटिस का मतलब समझ आया? It's a giant three D arrangement of cations and anions या ऑपोजिटली चार्ज्ड आयंस अरेंज्ड। पहली बात। और बेटा आप एक बात बताओ, एक बड़ा सा घर है जो बना हुआ किससे है? ईंटों से। मतलब अगर मैं एक ईंट निकाल लूं तो मैं ये कहूं क्या, इस ईंट को जब तुमने हर डायरेक्शन में रिपीटेटिवली लगाया अलग-अलग तरीकों से तो पूरा घर बन गया। मतलब ईंट तुम्हारी एक रिपीटिंग स्ट्रक्चरल यूनिट है, ईंट से ही तो पूरा घर बन रहा है। तो मतलब इस बड़े से लैटिस का, उस बड़े से घर से समझो पहले, उस बड़े से घर में अगर एक मिनिमम रिपीटिंग स्ट्रक्चरल यूनिट में बोलूं क्या है, तो तुम बोलोगे ईंट है। सही बात है। उसी तरीके से एक बड़े से लैटिस के अंदर अगर आपको एक minimum repeating common structural pattern दिखाई दे दे, मेरी बात पे ध्यान देना है जो मैंने पॉजेस लिए हैं, एक minimum repeating common structural pattern दिखाई दे दे, that is your unit cell. कि भाई एक ऐसा हिस्सा क्रिस्टल लैटिस का जिसको अगर मैं देखूं तो वो कॉमन है, अगर उसे हर डायरेक्शन में आगे पीछे ऊपर नीचे लेफ्ट राइट हर जगह एक्सटेंड करूंगा तो एक पूरा विशाल लैटिस बनेगा। समझे? That is your unit cell. लिखते हैं ज्यादा समझ आएगा, सुनना मेरी बात ध्यान से। क्रिस्टल लैटिस क्या होता है? It's a three D giant representation of It's a 3D giant representation of oppositely charged ions. एक 3D giant representation oppositely charged ions का आपका क्रिस्टल लैटिस कहलाता है। सही है, ठीक है। अब हम बोलेंगे यूनिट सेल क्या होता है। देखिएगा ध्यान से, यूनिट सेल क्या होता है। हम बोलेंगे अगर हमें यूनिट सेल डिफाइन करना है तो यूनिट सेल होता है उस बड़े से क्रिस्टल लैटिस का, उस बड़े से क्रिस्टल लैटिस की एक मिनिमम रिपीटिंग स्ट्रक्चरल यूनिट अगर आप पहचान लो, जिसको लेफ्ट राइट टॉप बॉटम आगे पीछे हर जगह अगर आप रिपीट करोगे तो एक पूरा लैटिस जनरेट हो जाएगा। जैसे यहां देखो, ये जो रेड वाला पार्ट है ये एक मिनिमम रिपीटिंग स्ट्रक्चरल यूनिट है। अगर इसको पीछे लेफ्ट राइट आगे हर जगह पे अगर तुमने रिपीट किया तो एक पूरा लैटिस बन जाएगा। तो हम वही बोलते हैं यूनिट सेल क्या होता है, it is the minimum It is the minimum repeating structural unit. It is the minimum repeating structural unit which generates entire lattice, which generates entire lattice when it is repeated in all directions. When it is repeated in all directions. मतलब एक क्रिस्टल लैटिस का वो मिनिमम रिपीटिंग यूनिट जिसको जब हर डायरेक्शन में आप एक्सटेंड करेंगे तो आपके पास में एक पूरा लैटिस बन जाएगा। अब बेटा ये तो मैंने तुम्हें क्या डेफिनेशन सिखाई है कि क्रिस्टल लैटिस क्या होता है और यूनिट सेल क्या होता है, पर ये इतना आसान नहीं है। पूरा चैप्टर ही यूनिट सेल पे आधारित है। ये तो सिर्फ एक डेफिनेशन है जिससे हमने बात को समझी है कि यूनिट सेल आखिर आपका होता क्या है एट द फर्स्ट प्लेस, ठीक है, और लैटिस का मतलब क्या होता है। पर ये जो क्रिस्टल का लैटिस है ये अलग-अलग शेप का हो सकता है, अलग-अलग ज्योमेट्रिक पैटर्न का हो सकता है, जो आपको पता होने चाहिए। अलग-अलग शेप का या अलग-अलग ज्योमेट्रिक पैटर्न का होता है जो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि ये क्यूबिक भी हो सकता है, ठीक है, ये रोम्बिक भी हो सकता है, ये ट्राइक्लिनिक भी हो सकता है, ये मोनोक्लिनिक भी हो सकता है, ये ऑर्थोरोम्बिक भी हो सकता है। अलग-अलग तरीके के लैटिस हो सकते हैं, ठीक है। और उस हर तरीके के लैटिस की जो मिनिमम रिपीटिंग स्ट्रक्चरल यूनिट में निकाल लूंगा जिससे वो पूरा लैटिस बनाया जा सकता है, वो आपका यूनिट सेल होगा।
कुल मिला के मुझे एक बात बताओ, अगर मुझे एक लैटिस के बारे में प्रॉपर्टीज बतानी है तो मैं क्या करता हूं, पूरे लैटिस को पढ़ना बड़ा मुश्किल है क्योंकि वो एक बहुत जायंट अरेंजमेंट है, तो मैं ना सिर्फ यूनिट सेल को पढ़ूंगा। वहां पे मैं तुम्हें मिलवाऊंगा सारे लैटिस से, तुम्हारी मुलाकात करवाऊंगा, तुम्हें सब समझाऊंगा उनके बारे में, पर हम बातचीत सारी यूनिट सेल की करेंगे। हम कहेंगे इसका एक मिनिमम सैंपल निकाल लिया ना, उस सैंपल को स्टडी करो, उस सैंपल में जो मिलेगा वो पूरे लैटिस का जवाब भी दे देगा। इसको आसान भाषा में ऐसे समझो, एक डेली लाइफ एग्जांपल से बताता हूं। भाई तुमने क्या किया, अ, शिकंजी बनाई घर पे या रूह अफ़ज़ा बनाया, तो तुमने रूह अफ़ज़ा लिया, पानी मिलाया, चीनी मिलाई, घोल दिया, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, तुम टेस्ट करना होता है जबकि मीठा सही डला है कि नहीं डला है, जो भी चीज है, तो तुम क्या करते हो, चम्मच से एक निकालते हो, चम्मच थोड़ी सी, और उससे टेस्ट करके देख लेते हो, तुम्हें पता चल जाता है कि अच्छा इस चम्मच में जितना है अगर उसका टेस्ट ठीक है तो वैसा ही टेस्ट पूरे ग्लास में जो भी ड्रिंक बनी है उसका होगा। सही बात है, जितना भी रूह अफ़ज़ा बना है उसका होगा। तो बेटा आपने क्या किया, आपने एक मिनिमम चीज को चेक करके देख लिया, जो उसकी प्रॉपर्टी है वही उस पूरे लिक्विड की प्रॉपर्टी है। वैसे ही हमने यहां बात करी कि हम एक यूनिट सेल को अब स्टडी करेंगे, जो यूनिट सेल की प्रॉपर्टी होगी वही इस एंटायर लैटिस की प्रॉपर्टी होगी, वही इस एंटायर लैटिस की प्रॉपर्टी होगी। समझे क्या बात, समझ आई अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है? बहुत बढ़िया। तो हमें पढ़ने तो सारे यूनिट सेल ही हैं, बट उससे पहले I want आप सारे तरीके के क्रिस्टल सिस्टम से मिल लो, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे कौन-कौन से यूनिट सेल्स होते हैं। सही है जी, चलिए आइए एक एक करके बातचीत करते हैं। तो बेटा अगर मैं आपको सारे क्रिस्टल सिस्टम से मिलवाना चाहता हूं तो तुम्हें पहले यह तो पता हो कि कोई क्रिस्टल लैटिस पढ़ने के लिए चाहिए क्या-क्या होता है। तो अगर आपको कोई क्रिस्टल लैटिस पढ़ना है, अगर तुम्हें कोई क्रिस्टल लैटिस पढ़ना है तो तुम्हें दो बातें पता होनी चाहिए, एक एज लेंथ, एक तो क्रिस्टल लैटिस में एज लेंथ और एक interfacial angles. Interfacial angles, one is edge length और एक इंटरफेशियल एंगल। किसी भी क्रिस्टल लैटिस के अंदर आप मैक्सिमम तीन तरीके की एजेस देखते हो, तीन तरीके की एज लेंथ देखते हो, एक को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, एक को बी से रिप्रेजेंट करते हैं, एक को सी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तीन तरीके की एज लेंथ देखते हो, एक को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, एक को बी से और एक को सी से। अब इन तीनों की वैल्यू सेम भी हो सकती है, A equal to B equal to C भी हो सकता है, आप दो को बराबर एक को अलग भी बोल सकते हो, कैसे भी हो सकता है, पर मुद्दा यह है कि तीन तरीके की एज लेंथ वहां पे देखी जाती है, ठीक है। अच्छा, एंगल्स भी तीन तरीके के देखे जाते हैं, अल्फा, बीटा और गामा। अब ये तीनों बराबर भी हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते, कुछ भी हो सकता है, बट हाँ मैंने तुम्हें सारी पॉसिबल बातें बता दी कि तीन तरीके की एज लेंथ्स हो सकती हैं और तीन तरीके के एंगल। अब ये एंगल ऐसे नहीं मर्जी से कोई भी अल्फा, कोई भी बीटा, कोई भी गामा हो गया, नहीं, तुम्हें ध्यान रखना होगा कि alpha is the angle between B and C, beta is the angle between C and A and gamma is the angle between A and B.
समझे बात? तो जो बी और सी वाली एज के बीच में एंगल बन रहा होगा दैट इज योर अल्फा, जो सी और ए के बीच में बन रहा होगा दैट्स योर बीटा, एंड ए और बी के बीच में जो बन रहा होगा दैट्स योर गामा। समझ में आई बात? ठीक है जी। तो आपके पास ये तीन तरीके की एज लेंथ्स हैं, ये तीन तरीके के एंगल्स हैं। इनके हिसाब से अलग-अलग तरीके के क्रिस्टल डिजाइन होते हैं, जो मैंने तुम्हें नाम बताए थे, cubic, tetragonal, triclinic, orthorhombic, monoclinic, rhombohedral, इस तरीके से। ठीक है, समझते हैं जरा कि कौन-कौन से क्रिस्टल्स होते हैं, एक-एक करके जरा बात करें उनके बारे में। तो बेटा ये होते हैं आपके सारे क्रिस्टल्स, ये सेवन टाइप ऑफ क्रिस्टल्स हो सकते हैं, ठीक है, जो आपके सिलेबस में है। ये क्यूबिक टाइप का, टेट्रागोनल टाइप का, ऑर्थोरोम्बिक, वो हेक्सागोनल, ये रोम्बोहेड्रल, ये मोनोक्लिनिक और ये ट्राइक्लिनिक। अब आपको ना इनके बारे में कुछ बातें याद रखनी होती है। CUET के पेपर में इसी से सवाल आया था लास्ट टाइम, ठीक है, 2022 का जो पेपर हुआ था उसमें इसी से सवाल आया था। तो आपको कुछ बातें याद रखनी होती है। क्या याद रखनी होती है आपको? इस हर तरीके के क्रिस्टल सिस्टम के लिए तुम्हें एज लेंथ्स का रिलेशन याद रखना पड़ेगा कि एजेस आपस में बराबर है नहीं है क्या है। तुम्हें एंगल्स का रिलेशन याद रखना पड़ेगा कि एंगल्स आपस में बराबर है नहीं है क्या है। ठीक है जी, समझ आई बात अच्छे से? आइए बातचीत करते हैं, आपको सिखाते हैं कि कैसे आप आसानी से याद कर सकते हो। तो मैं आप लोगों को एक टेबल बना के दिखाता हूं जो आपको यहीं के यहीं याद करने की कोशिश करनी है, और अगर वो याद कर लोगे, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, झिंगा लाला यहीं हो जाएगा, बिल्कुल बढ़िया काम हो जाएगा तुम्हारा। क्रिस्टल सिस्टम्स की बातें हो गई, ठीक है जी, क्रिस्टल सिस्टम के नाम रखेंगे यहाँ पे हम। यहाँ पे हम बात करेंगे उनकी एज लेंथ्स की, ठीक है, ए बी सी के बारे में, और फिर हम बात करेंगे इनके interfacial angle alpha beta gamma के बारे में। देखिएगा ध्यान से, अगर मैं आपसे क्रिस्टल सिस्टम की बात करता हूं तो एक नाम याद रखना है आपको। अब क्या नाम याद रखना है, सुनना वो नाम, that name is C Tor H M T, that name is C Tor H M T. ठीक है, इसको सही से लिख देते हैं थोड़ा, सी टोर एच एम टी। क्या मतलब है इस सबका, समझो ध्यान से। सी का मतलब क्यूबिक, टी का मतलब टेट्रागोनल, ओ का मतलब ऑर्थोरोम्बिक, ऑर्थोरोम्बिक, आर का मतलब रोम्बोहेड्रल एच का मतलब हेक्सागोनल, एम का मतलब मोनोक्लिनिक और टी का मतलब ट्राइक्लिनिक। सुनना ध्यान से, हर तरीके के क्रिस्टल सिस्टम का जो पहला अल्फाबेट है उससे मैंने ये ट्रिक बनाई है, सी टोर एच एम टी। आपको ये याद रखनी है, सी टोर एच एम टी। सी का मतलब क्यूबिक, टी का मतलब टेट्रागोनल, ओ का मतलब ऑर्थोरोम्बिक, आर का मतलब रोम्बोहेड्रल, एच का मतलब हेक्सागोनल, एम का मतलब मोनोक्लिनिक और टी का मतलब ट्राइक्लिनिक। सी टोर एच एम टी हो गया। अगर ये हो गया तो अब बात करते हैं इनके एज लेंथ के रिलेशन की। तो सुनना ध्यान से, बड़ी आसान सी ट्रिक, एक सीक्वेंस फॉलो करना है। क्या सीक्वेंस फॉलो करना है? क्यूबिक के लिए हम बोलेंगे A equal to B equal to C, फिर अगले के लिए हम बोलेंगे A equal to B not equal to C, और तीसरे के लिए हम बोलेंगे A not equal to B not equal to C. इतनी बात समझ आई क्या? A equal to B equal to C तीनों बराबर, A equal to B not equal to C, A not equal to B not equal to C. इतनी बात समझ आई? अब यही चीज हम रिपीट कर देते हैं वापस, A equal to B equal to C, A equal to B not equal to C and A not equal to B not equal to C. सही है? हमने बोला कि ये सीक्वेंस एज इट इज यही सीक्वेंस रिपीट हो गया, और फिर लास्ट में हम क्या बोलेंगे, ए वापस से not equal to B not equal to C. समझिए इस बात को ध्यान से, इसको याद करने का तरीका देखो, क्रिस्टल सिस्टम के नाम याद करने का तरीका मैंने आपको बताया, सी टोर एच एम टी। अब इनके इसी सीक्वेंस में एज लेंथ के रिलेशन भी तुम याद रख सकते हो। क्या? A equal to B equal to C, A equal to B not equal to C, A not equal to B not equal to C. फिर इसी को रिपीट कर दो और फिर लास्ट में as it is A not equal to B not equal to C. ठीक है जी, ये एज लेंथ का रिलेशन हो गया। अब हम बात करते हैं आपसे एंगल की। अगर हम एंगल की बात करते हैं तो एंगल्स आपको समझ में आने चाहिए। ये अल्फा बीटा गामा वाले समझाता हूं कैसे होगा, सुनना ध्यान से। आप बोलोगे सबसे पहले alpha equal to beta equal to gamma equal to 90 degree, ये पहले तीनों में चलेगा, ये पहले तीनों में चलेगा। Alpha equal to beta equal to gamma equal to 90 degree, पहले तीनों में ये चलेगा। समझ आई बात? Alpha equal to beta equal to gamma equal to 90। अच्छा, चौथा क्या होगा? चौथा होगा alpha equal to beta equal to gamma not equal to 90। मतलब ये तीनों बराबर हैं बट 90 के बराबर नहीं है। तो पहले तीनों में अल्फा बीटा गामा बराबर और 90 के बराबर, चौथे में अल्फा बीटा गामा बराबर बट 90 के बराबर नहीं है। अब सुनो अगला, हेक्सागोनल। हेक्सागोनल में हम कहते हैं कि अल्फा और बीटा तो 90 डिग्री होते हैं, पर जो तुम्हारा गामा है वो 120 डिग्री होता है।
गामा जो है वो क्या होता है? 120 डिग्री। और अगर मोनोक्लिनिक की बात करते हो तो मोनोक्लिनिक में अल्फा और गामा तो 90 डिग्री होते हैं, पर जो बीटा है वो 90 डिग्री नहीं होता। और लास्ट वाले में आप बोलते हो अल्फा बीटा गामा कोई भी 90 के बराबर नहीं होता और आपस में भी बराबर नहीं होता। सुनना क्या सीक्वेंस बनाया मैंने याद करने के लिए। पहले तीनों में अल्फा बीटा गामा बराबर 90 के बराबर, चौथे में अल्फा बीटा गामा बराबर 90 के नॉन बराबर, ठीक है। फिर ये देखो हेक्सागोनल है तो एक एंगल 120 होना चाहिए था, बाकी दोनों बराबर, और ये वाला अल्फा बीटा बराबर या अल्फा गामा बराबर, और यहां तीनों नॉन बराबर। अब ध्यान सुनना, ध्यान से सुनना एक बात जो मैं बोलने जा रहा हूं। ऐसा कहा जाता है कि जो क्यूबिक अरेंजमेंट है इसमें एज लेंथ्स भी बराबर हैं और एंगल्स भी बराबर हैं, तो हम बोलते हैं ये आपका मोस्ट सिमेट्रिकल अरेंजमेंट है, ये आपका मोस्ट सिमेट्रिक अरेंजमेंट है जहां तीनों एज लेंथ्स बराबर हैं, तीनों एंगल्स बराबर हैं। अगर आप बात करते हैं ट्राइक्लिनिक की, लास्ट वाला, तो यहां ना तो एज लेंथ्स बराबर हैं ना ही एंगल्स बराबर हैं, तो हम बोलेंगे ये आपका मोस्ट अनसिमेट्रिक अरेंजमेंट है। कभी-कभी इस लैंग्वेज में पूछ लेता है तो आपको पता होना चाहिए कि out of all possible crystal system most unsymmetrical crystal कौन सा होता है? Triclinic. And most symmetric crystal कौन सा होता है? क्यूबिक। अब CUET में क्या सवाल आया था, सुनना ध्यान से। CUET ने क्वेश्चन पूछा था कि वो कौन सा क्रिस्टल सिस्टम है, वो कौन सा क्रिस्टल सिस्टम है जिसके अंदर एज लेंथ्स भी बराबर है और एंगल्स भी बराबर हैं। तो हमें बस चार ऑप्शन थे, क्यूबिक, ऑर्थोरोम्बिक, रोम्बोहेड्रल, मोनोक्लिनिक। आपको बस टिक करना था, बट आपको तो पता ही है, तो मोस्ट सिमेट्रिक अरेंजमेंट पूछ लिया है। कौन सा है? क्यूबिक। कौन सा है जी? क्यूबिक। समझ आई बात अच्छे से? बस, तो इस तरीके की बातें हैं, इस तरीके के सवाल हैं। पर हाँ, आपसे पूछ लिया क्रिस्टल सिस्टम, बट इससे ज्यादा बातचीत आप क्रिस्टल लैटिस की नहीं करते। अगर आपको और डीप इंसाइट्स जानने हैं तो आप एक्चुअली बातचीत करते हो किसकी? यूनिट सेल की। किसके बारे में बेटा? यूनिट सेल के बारे में। तो यूनिट सेल की डेफिनेशन तो तुम्हें पता है। अब हम तुम्हें बता दें कि in our syllabus, in our syllabus we will only deal with, in our syllabus we will only deal with cubic crystal system, क्योंकि ये मोस्ट सिमेट्रिकल है, इसमें ज्यादा तामझाम नहीं है, हमें ज्यादा हेडेक नहीं लेनी, हम सबसे आसान वाला क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम पढ़ते हैं। और अगर हम क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम डील करेंगे हमारे सिलेबस में, तो बेटा जो यूनिट सेल्स हैं आपकी, वो सुनना कौन-कौन सी होंगी। आप पढ़ोगे primitive cubic unit cell, आप पढ़ोगे प्रिमिटिव क्यूबिक यूनिट सेल, या फिर बेटा इसको एक और नाम भी देते हैं सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल। ठीक है जी। अच्छा, सेकंड सुनना, दूसरा आपके पास में होता है body centred cubic unit cell, body centred cubic unit cell. Then आपका होता है face centred cubic unit cell, और आखिरी जो है आपके पास वो होता है end centred cubic unit cell. Although ये हम ज्यादा पढ़ते नहीं है बट स्टिल ठीक है, एक बार देख लेंगे क्या होता है। बेटा इसको बोलते हैं एससी शॉर्ट फॉर्म में, इसको बोलते हैं बीसीसी शॉर्ट फॉर्म में, इसको बोलते हैं एफसीसी शॉर्ट फॉर्म में, इसको बोलते हैं ईसीसी शॉर्ट फॉर्म में। ठीक है, simple cubic unit cell, body centred cubic unit cell, face centred cubic unit cell और end centred cubic unit cell. क्या होते हैं यूनिट सेल, कैसे होते हैं यूनिट सेल, पढ़ेंगे हम सारी बातें, बट अगले टर्न पे। कब बात करेंगे हम इन सब के बारे में? अगले टर्न पे। आपके लिए एक होमवर्क, एक तो जो भी मैंने पढ़ाया उसको रिवाइज करना अच्छे से, साथ में एनसीईआरटी रीड जरूर करना जितना भी मैंने पढ़ाया है, ठीक है। और एक चीज और बेटा, क्यूब के बारे में थोड़ी जानकारी लेके आना कि क्यूब की प्रॉपर्टीज क्या होती है, कितनी एजेस होती हैं, कितने कॉर्नर्स होते हैं, ठीक है, कितने फेसेस होते हैं, कितने डायगोनल्स होते हैं, बॉडी डायगोनल कितने होते हैं, फेस डायगोनल कितने होते हैं। क्यूब के बारे में थोड़ी जानकारी चेक करके आना, बाकी हम अगले टर्न पे ढंग से बात करेंगे इस बारे में, ठीक है बेटा। तो बेटा पहला लेक्चर था, मैंने बहुत ज्यादा आपको बेस बनाने के लिए थ्योरेटिकल चीजें ज्यादा बताई। अगला लेक्चर हमारा थोड़ा न्यूमेरिकल बेस्ड होगा जहां हम कैलकुलेशंस करेंगे, ठीक है। तो जो भी पढ़ा है इसको ध्यान से सुनना, एनसीईआरटी से पढ़ना, रिवाइज करके आना, और इसके आगे बातचीत करते हैं हम लोग नेक्स्ट टर्न पे। होमवर्क जरूर करके आइएगा, रेगुलर रहिए, सिंसियर रहिए, सब हो जाएगा आराम से, ठीक है बेटा। तब तक के लिए thank you so much, take care, have a great day.